नमस्कार फ्रेंड्स, मेरे channel homeopathy and health with doctor Anshu में आपका स्वागत है। आ, आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। और मेरे पास पिछले कुछ टाइम से बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही हैं कि paralysis के बारे में कुछ मैं मेडिसिन्स का डिस्क्रिप्शन दूँ, तो आज मैं इसी उपलक्ष्य में आपके सामने आई हूँ। आज मैं कुछ टॉप ऐसी मेडिसिन्स बताऊंगी जो कि पर्टिकुलर बॉडी पार्ट के paralysis है अगर, तो उसमें इफ़ेक्टिव हो सकती हैं, का आपको कामयाबी मिल सकती है। अगर फेस का है तो अलग मेडिसिन होगी, अगर वन साइडेड paralysis है तो अलग होगी, अगर आपको असेंडिंग टाइप है, मतलब नीचे से पहले नीचे पैरालाइज्ड हुए हैं बाद में ऊपर हुए हैं, मतलब according to the parts of the body and according to the nature of your paralysis, कि आपके कौन से पार्ट पे paralysis है और उसका नेचर क्या है, पहले कहाँ हुआ था और बाद में आपको और क्या-क्या दिक्कत हो गई, उसके आधार पे मैं आज कुछ आपको टॉप सेवन मेडिसिन paralysis की बताती हूँ। और भगवान से दुआ करती हूँ अगर किसी को ये प्रॉब्लम है तो वो जल्दी रिकवर करें। और प्लीज़ मेरे साथ अंत तक बने रहें, ये वीडियो बहुत ही बहुत इन्फॉर्मेटिव है। मैंने कोशिश की है कि आपको बहुत टू द पॉइंट आपको इन्फॉर्मेशन दूँ जो शायद किसी के हेल्पफुल हो सके। Paralysis एक बहुत ही बुरी सिचुएशन है जिसमें बिल्कुल हेल्पलेस हो जाते हैं, मूव नहीं कर पाते, या बहुत सी ऐसी रूटीन वर्क्स हैं जिनको परफॉर्म कर पाने में हम सक्षम नहीं रहते हैं। अगर किसी आदमी को फेस का paralysis हुआ है, फेस पे कहीं भी है, वोकल कॉर्ड्स का हुआ है, वो बोल नहीं पा रहे हैं, यूरिनरी ब्लेडर का हो गया है, उनका शुशु निकल जाता है, यूरिन उनका स्प्लिट हो जाता है, उन्हें मालूम नहीं पड़ता है, आईलिड्स का हो गया है, आईलिड नीचे गिरी रहती हैं, या फिर आपके लिम्स का हो गया है, या तो हाथों में paralysis है या फिर पैरों में paralysis है। मतलब कॉमन जो एक paralysis की मेडिसिन है, कहने का मतलब ये है जो कि मैक्सिमम केसेस को कवर करती है, वो है कॉस्टिकम। कॉस्टिकम का जो यूज़ है हमेशा 200 पोटेंसी में करें और दिन में उसको सिर्फ दो बार ही रिपीट करें, दो दो बूंदें उसकी दिन में हल्के गर्म पानी में दो बार ही लें, इससे ज़्यादा आपके लिए नुकसानदायी हो सकती है और शायद ये आपकी प्रॉब्लम में आपकी हेल्प कर सके। अगर आपको ऐसा paralysis है कि पहले पैरों में हुआ है और फिर वो ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, जिसको हम कहते हैं असेंडिंग paralysis, इस केस में कॉनियम थर्टी आपकी हेल्प कर सकती है। अगर आपको एक साइड का paralysis है, मान लीजिए किसी भी एक साइड का paralysis है, hemiplegia जिसे बोलते हैं, तो इस केस में स्टैनम थर्टी और लैकेसिस थर्टी का उपयोग लाभदायी हो सकता है।
अगर खाली लोअर लिम्स यानी कि पैरों का आपको paralysis है, जिसे कि paraplagia बोलते हैं, तो तीन ऐसी मेडिसिन्स का कॉम्बिनेशन जो आपको क्योर दे सकता है वो है picric acid thirty, lathyrus thirty and causticum thirty. तीनों में से दो दो बूंद दिन में दो बार हल्के गर्म पानी में लें। अगर लोकलाइज्ड है आपका paralysis, मान लीजिए इतने हिस्से में हो गया है और बस यही है, इससे ऊपर नहीं बढ़ रहा है, या मान लीजिए आपके पैर के किसी हिस्से का हो गया है या फिर आपके चेहरे पर किसी पार्ट का हो गया, लोकलाइज्ड है, वो एक्सटेंड नहीं कर रहा है, तो इस केस में कॉक्यूलस थर्टी और कॉस्टिकम थर्टी में भी हेल्पफुल। अगर आपका paralysis के साथ साथ आप बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में भी आ गए हैं, आप खा भी नहीं पा रहे हैं, यूरिन नहीं, आपके जितने भी रूटीन फंक्शन है वो सारे डिस्टर्ब हो गए हैं, conium, plumbum, picric acid, conium thirty, plumbum thirty और पिक्रिक एसिड थर्टी का आप उपयोग करें तो ये आपको आपकी मदद करेगी। अगर आपको Bell's plasy हो गया है, यानी कि paralysis फेस का हो गया है Bell's plasy, तो इस केस में दो बहुत ही बढ़िया मेडिसिन्स आती हैं, causticum thirty and cadmium sulph thirty. इन दोनों में से दो दो बूंदें हल्के गर्म पानी में दिन में तीन बार लें तो आपको आपकी प्रॉब्लम से समाधान मिलेगा। ये कुछ ऐसी मेडिसिन्स थी जो कि होम्योपैथी में top most homeopathic medicines for paralysis मानी जाती हैं। किस हिस्से का आपको paralysis है उसके आधार पर आप ले सकते हैं और कृपया इनकी हाई पोटेंसी का इस्तेमाल ना करें, जो पोटेंसी बताई गई हैं उनका ही इस्तेमाल करें। और अगर आपको इससे संबंधित और कुछ जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और मैं आपकी हर संभव मदद करूंगी। और प्लीज़ मेरे साथ बने रहें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन दबाएं ताकि आपको मेरे अपडेट्स मिलते रहें। धन्यवाद।